हेलो गैस तो स्वागत्ते आपका टेकनीक का अंकेत में और मेयना में अंकेत और आज की वीडियो रेड्मी नौटेट यूजर्स के लिए काफी जादा इंटरस्टिंग होने वाली है तो गैस रेड्मी नौटेट डेवाइस के लिए मी यूजर्स का एक न्यू अपडेट रोल आउट हो चुका है जिसका वर्जन है 14.0.6.0 तो गैस आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसा भी सब्डेट को डाउलेट कर सकते हो अपने रेड्मी नौटेट डेवाइस के लिए और साती सात आपको यही बताऊंगा कि कैसा भी सब्डेट को इंस्टॉल कर पाऊंगे अपने डेवाइस के अंद तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं तो गाइस मैंने आपको रैडमी नौटेट डिवाइस के नियू मी यूई 14 अपडेट की लिंक डिस्क्रिप्सन में दे दिये तो आपको इस पर क्लिक करना है तो जैसे उस पर क्लिक करूंगे तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा तो गाइस यह जो अपडेट है इंडिया के लिए रोलाट नहीं हुआ है यह ग्लोबल के लिए रोलाट हुआ है पर गाइस इसका वर्जन है 14.0.6.0 तो ग यहां आप देख सकते हो, blue color में download link दे रखी है, तो आपको इस download link पे click करना है, जैसे आप इस download link पे click करोंगे, आपके सामने एक new page open हो जाएगा, तो guys यहां आपको थोड़ा सा wait करना है, तो guys जैसे आप यहां थोड़ा सा wait करोंगे, यहां आपका automatically update download होने लगेगा, तो guys यहां आप देख सकते हो, यह Redmi Noted device के लिए MIUI 14 का यह new update download होने लगा है, तो आपको इस update को download होने देना है, अपने Redmi Noted device के लिए, तो guys मेरे को यह update download नहीं करना है, क्योंकि मेरे पास यह Redmi Noted 11 device available है, और मैं आपको इस device से process बता रहा हूँ, कि कैसे आपने device के लिए इस new update को download कर पाँगे, तो मैं इस update को cancel कर दे रहा हूँ, बट guys जैसे आपको यह update download हो जाए, तो आपको अपनी home screen पर आ जाना है, home screen पर आने के बाद, अब आप इस update को install कैसे करोंगे, उसके बारे मैं आपको बतायता हूँ, तो guys जैसे आपका update डालोड जाए, तो आपको अपने phone की file manager पर चले जाना है, file manager पर जाने के बाद, जहाँ आपने इस update को download किया होगा, आपको इस update को move करना है, किसी बाद folder में, अपने internal story में चले जाना है, या फिर ID card में चले जाना है, और वहाँ उसे openly move कर देना है, जैसे आप यह वद कर लो, आपको अपने phone की setting में आ जाना है, phone की setting में आने के बाद, आपको अपने about phone पर चले जाना है, about phone पर जाने के बाद, आपको अपने MIUI 14 लोगों पर क्लिक करना है, जैसे उस पर क्लिक करोंगे, तो यहाँ आपके साबने MIUI 14 का interface कुल कर आ जाएगा, तो guys आपको करना क्या है, आपको इस logo continuously क्लिक करते जाना है, तो यहाँ आप देख साँगे, यहाँ एक advanced feature on भूच चुका है, तो यहाँ आप देख सकते हो, ऊपर की side 3.0 दे रखे हैं, आपको इस पर क्लिक करना है, और choose update package में चले जाना है, चूस update package में जाने के बाद, यहाँ आपके device के सारे folder खुल का आ जाएंगे, तो guys मैंने जैस आपको बताया था, आपका update openly move करना है, तो यहाँ आपको scroll करना है, scroll करने के बाद, नीचे की side आपका update आजाएगा, आपको इस पर क्लिक करना है, और यहाँ एक ok option आएगा, उस पर क्लिक कर दिना है, तो guys जैसे आप क्लिक कर दोंगे, यहाँ आपका readme not yet device का, में UI 14.0.6.0 आपडेट आजाएगा, आपको इसे install कर लेना आपने device के अंदर, तो guys जैसे आपका phone successfully reboot हो जाएगा, install होने के बाद, तब आपके device में यह new update install हो चुका होगा, तो guys यह था readme not yet device का new update, जिसका version 14.0.6.0 और मैंने आपको इसे download करने का process भी बता दिया, और install करने का process भी बता में बेल एकनों प्रेस चरू कर देना, ताकि आपको मेरी latest video की notification सबसे पहले मिल जाए, तो मिलते हैं अगली video में, thank you